नमस्कार स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल दुर्गा कुकिंग वर्ड में आज हम बनाएंगे फली और आलू की सब्जी यहां जो मैंने फली ली है यह चुलाई की फलिया हैं और इस सब्जी को बनाना बहुत ही आसान है और आप इस सब्जी को मिंटों में बना के तयार कर सकते हैं तो आई यह शुरू करते हैं इसको बनाना इस प्लेट के अंदर इस तरह से कट करेंगे क्योंकि जो हम यह वली वनाएंगे यह बहुत ही स्वादिस्ट बनके तयार होती है और हरी सब्जी यां बच्चों के लिए भी बहुत फायदेमंद होती हैं आप बच्छों को उनके टीफन में, लंचवोक्स में, सुबह नास्ते में अच्छे से बना के खिला सकते हैं मैं अपनी सारी फलीयों को इस तरह से कट करके तयार कर लूँगे यहाँ जो हमारी सबची है इनको हमने काट कर तयार कर लिया है यहां मैंने तीन मीडियम साइज की आलू लिये हैं। आलू को भी मैंने चोटा चोटा सा चोप कर लिया है। तो अब हम अपनी सबजी को बनाना सुरू करते हैं। यहां मैंने कुकर ले लिया। और इसके अंदर डाला है मैंने 2 टेबल स्पोन देसी खी। यहां मैंने बड़े बाड़ा चमच घी के डाले हैं क्योंकि अगर हम यह सबजी अपनी देशी घी में बना के तयार करेंगे तो जो हमारी सबजी है वह तीस वादिस्ट बनके तयार हो जाएगी तो जैसे ही हमारा घी मेल्ट हो जाएगा फिर हम इसके अंदर कुछ अपने मसाले एड़ करेंगे, अब जो हमारा घी है यह अच्छे से मेल्ट हो जुकता है अब हम इसके अंदर डालेंगे जीरा जीरा ज़िए ज़िए और अधा टेबल स्पून भर्द्रा किसा हुआ धनिया और साथ में यहां डालेंगे दो तेज़ पत्ते थोड़ी सी हम यहां डालेंगे यहां जो हम निए खड़े मसाले डाले हैं यह अच्छे से भून चुके हैं अब में इसके अंदर ढूले हरी मिर्च और अदरक का घ lending जो हम अदरक और हरी मिर्च हैं और अच्छे से भून चुके हैं अब में इसके अंदर डालेंगे प्याज यहां मैंने 2 प्याज लिये हैं और उनको मैने बतली 50 ची स्लाइट में लंबा खाकाश पर तयार कर लिया हैं इसको भी हम एक मिनट के लिये ही घुलेंगे ज्यादा कि एक तक हमने यहां अपने प्याज को नहीं भूनना है अब जो ये हमारा प्याद में इसको भूनते हुए लगबग एक मिनट हो चुता है अब हम इसके अंदर डालेंगे खोड़ा सा हल्दी पाउडर तो साथ में हम यहां डालेंगे लालमिर्ज का पाउडर यहां जो हमारा हल्दी और नान मिल्च का पाल है उसको भी हमने कुछ सेकंड के लिए भून लिया है यह हमने इसलिए डगदा है पहले ताकि जो हमारी हल्दी है इसका कच्छा बन खतम हो जाए अब मैं इसके अंदर ड़लोंगे अपनी फलिया यह मैंने चॉलाई की फलिया ल को इस तरह से 2-3 मिलाट तक अपने इस जो हमने इसमें तड़का लगाया है इसके अंदर ही हमने इनको फ्राई करना है प्राई हम इसलिए कर रहे हैं कि जब हम अपनी फलियों को फ्राई करके बनाएंगे इसको हम अलग से घी या तेल में फ्राई नहीं करें हैं जो हमने त अब तक हमने इसको चलाते रहना है यहां जो हमारी फलिया है इसको चलाते हुए 2-3 मिनट हो चुकी है अब हम यहां अपने अलू डालेंगे अपने अलू को भी अपनी फली के साथ एक से दो मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए अपने अलू को भी प्राय करना है इसी तरह से अपने अलू को हम यहां रखेंगे यहां हमारी फली को रालू को हमने भूनते हुए लगवग पांच मिनट हो चुके हैं और जो हमारे अलू है यह भी अच्छे से प्राय हो चुके हैं अब हम इसके अंदर डालेंगे तमाटर यहां मैंने दो तमाटर ले हैं उनको मैंने पीसी जुने कट कर लेया है अब हम त अब हमने इनको चलाते हुए इन नमक्य टमाटर को अपने खुकर के अंदर अच्छे से भीलाना है अब साथ में यहां डालने हूँ धनिया पाउडर यहां हमने कुछ ज्यादा मसालों का यहां परियोग में ही करना है बिल्कुल सिंपल तरीके से भी हम अपनी सब्जी को अच्छे से बनाते तयार कर सकते हैं अगर आप भी मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें और बैल आइगन का बटन दबाना नहीं भूलें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं अब इन सारी चीज़ों को हमने अपने कुकर में अच्छी तरह से मिला के तयार कर लिया है आप चाहे तो इसे खुले बर्तन में या फिर ऐसे भी पैन में भी इसको आप बना सकते हैं लेकिन मैं यहाँ कुकर में इसको इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मैंने थोड़ा जल्द अब इसको पकाईगे और फिर मैं आपको दिखाऊंगे कि जो हमारी सब्जी है कितनी अच्छी और स्वादिस्ट बनके तयार हो गई है अब मैं यहाँ अपनी कुकर का धक्तन लगा दोगी और इसमें एक सिटी आने तक ही हमने इसको पकाना है क्योंकि हमने अपनी फली को और आलों को पहले प्राइ कर लिया था यह 40% तक जो हमारी आलो और फली है अच्छे से पक चुके हैं अब जैसे हम इसमें एक सिटी लगाएंगे तो हमारी सब्जी बहुत ही अच्छी बनके तयार हो जाएगी अब आप देखें जो यह हमारी सब्जी है कितनी अच्छी से बनके तयार हो चुकी है आप इसे पराठे के साथ रोटी के साथ हसाने से खा सकते हैं और बच्चे भी इसे बहुत फूशो कर खाएंगे और अब आप देखें मैं आपको थोड़ा नजदीक से भी दिखाती हूँ जो हमारी सब्जी का टेक्चर है वो कितना अच्छा सा आया है आपने मेरी वीडियो कैसी लगी आपी सब्जी को जरूर बना के देखें आपके जो भी अनुभव रहे हैं उन्हें आप मेरे साथ कमेंट बोक्स में जरूर शेयर करें थैंक यू